तो कुछे महीनों पहले बूट ने उनके प्रीमियम स्मार्टोजस के लिए एक नई सीरीज स्टार्ट की थी जिसका नाम था Enigma बहुत ही जल्द इस सीरीज के अंदर चार स्मार्टोजस लाँच होने वाली है और इनमें से एक स्मार्टोज है जिसका नाम है बूट Enigma Z20 आज की इस विडियो में हम इसी smart watch को detail में एक्स्प्लोर करने वाले है। जानिक इसके detail specification और इसथ इस smart watch की क्या surprise होने वाली है इसे के बारे में भी बात करेंगे। वश्च पॉल बात करें इस smart watch के design के तो design वज़ी smart watch अपको बहुत ही बड़ी ह!!!!!!!! रगेड लुक प्रवाइड करती है और ये स्मार्टोच इतने सारे कलर्स के अंदर अविलेबल है ये एक रगेड स्मार्टोच तो इसके बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छे होने वाली है और इससाथ IP67 रेटिंग में दिखने मिलती है डिस्प्ले की बात करें तो 1.51 इंचेस का बड़ा सा राउंड डिस्प्ले है जो कि एक नॉर्मल सा ही डिस्प्ले है इसका पिक्सल रेशियो अच्छा है जिसो जैसे कॉलिटी भी अच्छे होने वाली है लेकिन मुझे लगता है 3,000 रूपिस के बजट में उन्होंने अमोली डिस्प्ले देना चाहिए था ब्ल्यूथूथ कॉलिंग का फीचर है और इस स्मार्टोच के अंदर आप डाइसो से भी ज़्यादा कॉंटेक्स से उकरके रख सकते है अगर इसकी बैटलाइफ की बात करें तो नॉर्मल इस पर 4-5 डेसके असपस चल जाएगी अगर आप कॉलिंग फीचर के साथ यूज करते हो तो एक से दो दिन के असपस चल जाएगी और इसका साथ वाइस असिस्टन का फीचर भी है हेल्थी रिलेटेड आपको मेंड में ट्रैक के सी देखने मिलते है जिसकी हर्ट ट्रेट मांटर है साथ यूज से भी ज्यादा स्पोर्ट्स मोर्स है जो की ओर रूल बहुत अच्छी बात है इस स्मार्टोच के अंदरा को कुछ एडिशनल फीचर दिखने हो मिलते है जिसकी इन बिल्ड कुछ गेम से और इससाथ फाइड मैं फोन का फीचर भी है स्मार्ट फीचर जिसकी स्मार्ट नुडिविशन, कामर, शिटर बटन, वेदर इंपरमिशन, म्यूजिक कंट्रूल इस तैप की फीचर भी है यूटिलिटी फीचर जिसकी टाइमर सेट करना, अलाराम सेट करना, स्टॉपज लगाना इस तैप की फीचर भी है बहुत सरे टैप के watch faces है और इस स्मार्टोच को स्मार्टफून के साथ करेंटी करने लिए आपको इस app का यूज़ करना पड़ता है इस स्मार्टोच की weight की बाद करें तो 100 ग्राम के आरां इस स्मार्टोच का overall weight होने वाला है अब इस स्मार्टोच की price के बाद करें तो 32 double है इसकी price है और इस price के साथ से ये स्मार्टोच मुझे बहुत ही जादा overpriced लगी